नमस्कार देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ सुमन आज की मुखी समाचारों में हम बात करेंगे कोंग्रेस की सरकार बनने पर राखुल गांदी की बड़े एलान की दुबई में अपने ही बयानों से फसे पीम मोदी की बीजेपी बिजनस करती है रासनिती नहीं कोंग्रेस के बयान की छारकंड सीम ने मोदी सरकार पर लगाए कोईले की पैसे नहीं देने की आरोप की बात करेंगे मादर प्रदेश में भाजपा की जीत के बड़े दावी की और बुलिटिन के अंत में हम जानेगी क्या सच में बीजेपी सीथ कालिन सत्र की शिरवात से पहले चाल साथ रसने की तैयारी में लगी हुई है इसके साथ ही और भी कई में अधुपन खबरों से आपको करवाएंगी रूबरू लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एकनजर सुर्खियों पर मादर प्रदेश अत्यसगाट राजस्थान और तेलंगाना में आज आ रहे चुनावी परिनम केंडर में कोंग्रेस की सरकार आने पर चिरंजी वी योजना पूरे देश में होगी लागूर राहूल गांदी ने दोख़ाट चुनाव को लिए कर दिया बड़ा बयान कहा राजस्तान की चिरंजी वी स्वास्त बिमा योजना देश के लिए आदर्श बीजेपी बिजनस करती है राजनिती नहीं भाजपा परबर से कोंग्रेस के नेतादिक विजय सिंग बोले आज हमें पता चल जाएगा कि सियम सिवरा सिंग चोहान कहां खड़े है जारकन सियम हेमन सोरेन ने मोधी सरकार पर लगाया पैसे ने देने का आरोब बोले राजजे की हक का 1,36,000 करोड रुपैन नहीं दे रही केंद्र सरकार तीन मैचों की टेस्स सिरीज खेलने ओस्टेलिया पहुंची पाकिस्तानी टीम तो खिलाडियों को खुद ही ट्रक में लोट करना पड़ा सामान सपोर्टिंग स्टाफ न मिलने पर फैंस ने मेनेजमेंट को जम कर लताड़ा रनबीर कपूर और बोवी देवल के एक्सन से भरपूर फिल्म एनिमल ने पहले ही दिन माली 30 जहार पठान का तोड़ा रिकोर्ड दुनिया भार में फिल्म ने की 120 करोड की बंपर कमाई सब्सक्राइगा मिचोंग तूफान 100 किलोमेटर परती घंटे की हिसाब से हवाचलने और 23 बारिस के लिए जारी क्या गया है अलट पत्र ओनलाइन बेटिंग एप पर बेन लगाने के लिए की माग साथ ही लिखा अब तक हमने 450 से जादा आरूप्यों को पकड़ा अब आपकी बारी फरजी वादे और फरजी गेरंटी देना कोंगरेस की पूरानी आदत केंद्रीय मंत्रीय नुराग ठाकुने राजस्थान में किया भाजपा की जीत का दावा बोले कोंगरेस बेनकाब हो गई है अब भाजपा सरकार बनाएंगे इस बार नहीं पड़ेगी कड़ाके की सर्दी अलनीनो प्रभाव एक्टिफ होने से बदलास सर्दी का पैटरन आगामी तीन महिने में दिन का तापमा चार पांस डिग्री जादा रहने की उमेत पहली बार महिला दिकारी समालेगी आई एनस स्ट्रिंकट की का मान नो सेना प्रमुक एड्मिरल आर हरी कुमार ने कहा नो सेना में महिलाओं की भूमी का तेजी से बढ़ रही है हर महिने नए रिकोर्ड बना रहा अप यूपी आई पैमें नवंबर महिने में देश में यूपी आई ट्रांजेक्शन से 17.4 ट्रिलियन रुपे का हुआ लिन देन भारत ओस्टेक भी बड़ा आयोध्या में 320 करोड की लागत से शिरी रामे एरपोर्ट बन करहुआते या नाइट लेंडिंग की रही गी सुईधा यूपी सीम योगी आदितनाथ ने किया निरक्षन भारत लाहे जाएंगे विबिन देशों में रहने वाले 184 भगोडे अपराधी संसत के पुस्तकाले भवन में केंद्रिय मंत्री राजनाथ सिंग प्रलाज जोसी समेत कई वरिष्ट नेताओं की मुझूद गिमे हुई सर्वदलिय बैठक 4-22 दिसंबर दक चलेगा संसत का सीथ कालिन सत्र सरकार बोली हम सभी मुद्धो पर चर्चा के लिए तैयार विपक्स ने की जातिकत जन्गरना कराने की मांग भारत बना समुंद्र का सेहन सा अंतराष्टे समुंद्री संगटन परिषद में फिर लहराया देश का पर्चम विश्व के तमाम देशों ने मिलकर एक बार फिर से भारी मतों से भारत को अंतराष्टे समुद्री संगटन परिषद के लिए चुना आधिते एलवन की एक और लंबी चलांग सूर्य का अध्यन करने के लिए भेजे गई इश्रो के सोलर मिसन ने सोर हवाओं का शिरुक्या अध्यन विजोरम में आज नहीं कल होगी काउंटिंग इसाई समुदाई की मांग पर लिया गया फैसला कहां कि रविवार को चर्च जाना जुरूरी चीन के रहसे में वाइरस से अमेरिका सतक्स सिनेटरों ने राष्ट अपती जो बाइडेन से की खास अपील कहां हमें अमेरिका चीन के बीच यात्रा को तुरंग प्रतिबंदित करना चाहिए तमिलाडू में एडी अफसर 20 लाग घूस लेते गिराफतार पांच महीने में सेंटरल एजेंसी का 30 अफसर पकड़ा गया डॉक्टर से मांगे थे 50 लाग रुपे ये तो तिस और क्या आप चलते हैं आसकी बड़ी खबरों की ओर खबरों में सबसे पहले हम बात करेंगे COP28 में अपने ही बयानों से घिरे PM नरेंज मोदी की क्योंकि कॉंग्रेस नेता जेराम रमेश ने दुबबई में दिये गे प्रधान मंत्री के भासन पर सवाल उठाया है साथ ही 2014 के बाद बीजेपी के की एक कारियों पर जोरदार हमला बूला है ऐसे में क्या काये कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता ने देखिए इस खास रिपोर्ट में दरशल जुकरवार को दुबई में संपन खुए कॉंफ्रेंस ओफ पार्टीज यानि की COP28 सिकर सम्मिलन में शामिल होने PM मोधी भी पहुंचे थे जहां उन्होंने परियाण संबंदी विभिन मुद्धों पर अपना संबोधन दिया था प्रधान मंत्री के संबोधन को लेकर कॉंग्रेस नेता जेराम रमेज ने उन पर तीखा हमला बूला है रमेज के मुताबिक प्रधान मंत्री ने मैक्सिमम ग्लोबल टोक मिनिमम लोकल वोक के सिधान्थ को अपनाया है उन्होंने कहा कि पीम वैस्वी के स्तर पर बाती तो बड़ी-बड़ी करते हैं लेकिन देश में वैसा कुछ नहीं करते या जो कहते हैं उसके ठीक विप्रीत करते हैं जोने दूबई में दावा किया है कि भारत ने पारिस्तितिकी और अर्थविवस्ता के बीच एक अच्छा संतुलन बनाया है। जो जीवन प्रिताशा के लिए एक बहुत बड़ा खत्रा है। कही गई उनकी बातों को कोई कैसे घंबीरता से ले सकता है। भाजपन एता कैलास विजेवर्गे ने दावा करती हुए कहा है कि जमीन पर जो सर्विक्षन हुए है। उसमें साफ तोर पर कहा गया है कि भाजपन मद्यप्रदेश, राजस्तान और चतिसगर में सरकार बनाएगे। हमने विकास किया है इसलिए जनता हमें प्यार कर रही है। हमें फिर से सरकार में ला रही है। मैं दो महीने के अंदर 103 सीटों पर गया हूँ। इसलिए दावे से कह रहा हूँ कि माद्यप्रदेश में हम लोग सरकार बनाएगे और 180 से उपर हमें सीटे मिलेंगी। सिएम सिवरा सिंग चोहान के प्रती हाई कमान की नाराजगी के सवाल पर विजेवर्गे ने कहा कि सीट नित्यत्व को इतने फुरसत नहीं है कि वह नाराजगी के लिए समय दे। पर आरोप लगाएगी, प्रशासन पर आरोप लगाएगी, चुना वायोग पर आरोप लगाएगी। कि मतगर्णा में भाजपा माध्य प्रदेश में पूर बहुमत के साथ सरकार बनाएगी। थोड़ा और इंतजार उसके बाद नतीजे सामने होंगे। कल से संसद में शिरू हो रहे, सीद कालिन सत्र को लेकर सवाल की उमीद जिताई जा रही है। ऐसे में साल के इस अंतिम सत्र में क्या-क्या रखे जा सकते हैं प्रस्ताव और क्यों मच सकता है बवार। देखे इस खास रिपोर्ट में। साल कंतिम सत्र के जाने वाले सिद कालिन सत्र की शुरवात संसद में 4 दिसंबर से होने जा रही है। जोन कौन से विधेयक संसद में पेश के जाएंगे आपको बता दें कि संसद में 37 विधेयक लंबित हैं जिनमें 12 विधेयक इस सिद कालिन सत्र में पारित हो सकते हैं। विधेयकों में IPC, CRPC और Evidence Act को बदलने वाले विधेयक, भारती नाय सहीता, भारती नागरिक शुरक्षा सहीता, भारती साक्षय अधिनियम भी शामिल है। इसके अलावा जमुकस्मी Reservation विधेयक 2023, जमुकस्मी Reorganization विधेयक, Post Office विधेयक, The Bailers Bill, Central Goods and Service Tax Bill, Central Universities Bill, Chief Election Commissioner और अन्य Election Commissioner विधेयक आदी शामिल है। बता दें कि चुनाव आयुकतों से संबंदिति स्विधेयक के पारित होने के बाद चुनाव आयुकत का स्टेटस, कैबिनेट सची उस्तर का हो जाएगा। जबकि अभी जुनाव आयुक का स्टेटर सुप्रीम कोट के जच के बराबर माना जाता है। इसके अलावा सित कालिन सत्र के पहले ही दिन संसद में अपने जोसिले भाषनों और बयानों को लेकर चर्चा में रहने वाली त्रण मुल कोंग्रेश सांसद मोया मोहितरा को बड़ा जटका लग सकता है क्योंकि त्रण मुल कोंग्रेश सांसद मोया मोहितरा पर रिस्वत लेकर सवाल पूछने का आरोप लगा है। जिसके चलते लोगसभा की Ethics Committee टीम सी सांसत पर अपनी रिपोर्ट को 4 दिसंबर को निचले सदन में पेश करेंगी लोगसभा सचिवाले की लिस्ट ओफ बिजनस के अनुसार आचार समीती के अद्यक्स विनोध कुमार सोनकर समीती की रिपोर्ट सदन के पटल पर रखेंगे तो कैसे लगे आज के समाचवार कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और देश की मैत अपुन खबरों की तुरंत अपडेट पानी के लिए हमारे वोर्टसप टेलिग्राम चैनल को जोइन करें और ट्वीटर फेस्बूक कर हमें फोलो कर जिसकी लिंक वीडियो डिस्क्रप्शन में दी गई है